हरीश रावत ने खुद को घोषित किया सीएम का चेहरा। रणजीत रावत ने किया कटाक्ष, कहा हाईकमान ही तय करेगा सीएम का कौन होगा चेहरा। उधम सिंह नगर में असम सीएम के बयान पर मचा बवाल, सीएम ने राहुल गांधी पर दिया था बयान, गणेश उपाध्याय ने दर्ज कराया मुकदमा। देहरादून में पुलिस को मिली बड़ी सफलता, पुलिस ने किया डबल मर्डर का खुलासा, पति पत्नी की हत्या करने वाले आरोपी को किया गिरफ्तार। Uttarakhand में आरटीपीसीआर जांच बंद करने के आदेश, संक्रमण दर कम होने पर लिया फैसला, यात्रियों ने ली राहत की सांस। नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं देवभूमि की खबरों का मेगा बुलेटिन अपना Uttarakhand. मैं हूं आपके साथ Kavendra Chauhan. Uttarakhand में कांग्रेस सरकार बनने पर मुख्यमंत्री कौन होगा, इसको लेकर सियासी घमासान कांग्रेस के घर के भीतर कोहराम की वजह बना हुआ है। हरीश रावत खुद को सीएम का चेहरा घोषित कर चुके हैं, तो कांग्रेस के ही नेता और उनके विरोधी कहे जाने वाले रणजीत रावत अब हरीश रावत पर खुल्लम खुल्ला कटाक्ष करते हुए नजर आ रहे हैं।
सोचने को तो सभी सोच सकते हैं, यदि होता मैं किन्नर नरेश तो राजमहल में रहता, सोने का सिंहासन होता, सिर पे मुकुट चमकता। लेकिन जो प्रश्न आपका है मुख्यमंत्री कौन होगा, तो ये तो कांग्रेस विधानमंडल की बैठक के बाद जो कांग्रेस हाईकमान को अधिकृत किया जाता है और कांग्रेस हाईकमान का ही प्रिविलेज कि वो नेता किसे चुनती है, जिसे कांग्रेस हाईकमान नेता चुनेगी वो हमारा नेता।
तो वहीं दर्शकों, हरीश रावत ने एक बार फिर से सीएम बनने की चाहत का इजहार किया है और दावा किया कि वो सीएम बने तो एक और बड़ा ऐलान करेंगे। और क्या कुछ कहा सीएम बनने की ख्वाहिश वाले हरीश रावत जी ने, इसको सुनिए।
मैं चाहूंगा कभी मेरे हाथ में बात रही तो रामनगर जो सुशील कुमार निरंजन का कार्य क्षेत्र था, उस कार्य क्षेत्र में मैं सुशील कुमार निरंजन के नाम पर एक सार्वजनिक लाइब्रेरी, सार्वजनिक वाचनालय स्थापित करूंगा।
यदि मेरे हाथ में कभी बात आई तो मैं स्वर्गीय रामलाल जी के नाम पर एक ऐसी वसासत जहां भूमि ना आकर के बसे हूं, उस वसासत का नामकरण करना चाहूँ रामलाल। और राम और श्याम दोनों के नाम पर, मतलब श्यामलाल के नाम पर भी और राम का उद्बोधन भी हो, राम श्याम चर्मकार पेंशन, चर्मकार सम्मान पेंशन भी प्रारंभ करना चाहूँ, चाहे 500 रुपये की राशि हो।
वही बात यहीं तक नहीं थमी। हरीश रावत के इन बयानों को लेकर बीजेपी नेता भी जमकर कटाक्ष कर रहे हैं। सुनिए जरा क्या कुछ कहा बीजेपी और कांग्रेस के बाकी नेताओं ने, इस रिपोर्ट को देखिए।
मुख्यमंत्री कांग्रेस पार्टी में स्वयंभू नहीं बनता है। मुख्यमंत्री निश्चित तौर पर जो हमारी आला कमान चाहती है, हमारा जो विधायक दल निर्णय लेता है, हम एक लोकतांत्रिक पार्टी है, उसके हिसाब से मुख्यमंत्री हमारे यहाँ बनते हैं। आज माननीय हरीश रावत जी ने कहा है कि मुख्यमंत्री जो है हमारी हाईकमान चुनेगा, जिसे हाईकमान चाहेगा वो जो है मुख्यमंत्री बनेगा। तो मैं समझता हूँ कि इसमें कहीं कोई विवाद किसी का भी नहीं है। निश्चित तौर पर हरीश रावत जी एक बहुत ही वरिष्ठ नेता है, उनका लंबा अनुभव है और उस अनुभव को देखते हुए मैं ये कहना चाहूँगा आपसे कि यदि वो बात कोई कह रहे हैं तो उसको हम लोगों को समझना चाहिए, समझने का प्रयास करना चाहिए। वो आने वाले समय में जो मेरा ये मानना है कि जो भी मुख्यमंत्री बनेगा वो आला कमान के फैसले से बनेगा।
मैं तो राजमहल में रहता, सोने का सिंहासन होता, सर पर मुकुट चमकता। श्रीमान, ये हम नहीं कह रहे हैं, यह कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष श्री रणजीत रावत जी हरीश रावत जी के लिए बोल रहे हैं, जो रोजाना एक नया शगुफा छोड़ रहे हैं, रोजाना नए सपने देख रहे हैं, रोजाना अपनी नई कैबिनेट बना रहे हैं, जबकि चुनाव के परिणाम आने में अभी एक लंबा समय बाकी है। और जिस तरह से वो एक दिवा स्वप्न देखने के उसमें आए हैं, वो मुंगेरी लाल के हसीन सपने उनके ऊपर पूरी तरह से सही चरितार्थ हो।
Uttarakhand में चुनावी सभा के दौरान असम के मुख्यमंत्री की तरफ से कांग्रेस पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी से उनके पिता को लेकर की गई अभद्र टिप्पणी के बाद अब राजनीतिक धुआं उठना शुरू हो चुका है। Uttarakhand कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता गणेश उपाध्याय ने किच्छा थाने में मुकदमा दर्ज करने के लिए तहरीर दी है, जिसमें पुलिस ने तहरीर के आधार पर जांच शुरू कर दी है। बता दें कि बीते 11 फरवरी को चुनाव प्रचार के दौरान असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने विधानसभा के किच्छा नगर में बीजेपी के उम्मीदवार के पक्ष में प्रचार करते हुए कांग्रेस पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी का नाम लेकर कहा कि आप कौन से पिता के बेटे हैं, क्या आपको पता है।
असम के मुख्यमंत्री जी ने यही ग्राउंड आप देख रहे हैं, यही भाजपा प्रत्याशी के प्रचार में ये बात कही राहुल गांधी के लिए, आप कौन सा पिता के बेटे हैं, हमने प्रूफ मांगा क्या? आज बड़ा दुर्भाग्य, एक असम के मुख्यमंत्री अपनी तो तौहीन की गई, उस प्रदेश की भी तौहीन जिस प्रकार की अमर्यादित टिप्पणी करके अपनी संकीर्ण मानसिकता और पार्टी की क्या मानसिकता ये द्योतक ये दिखाई साफ साफ दे रहा। तो मैं इस परिप्रेक्ष्य में एसएसपी उधम सिंह नगर और कोतवाल किच्छा में जाकर मैंने कहा एफआईआर दर्ज करें, और एफआईआर दर्ज करने मैंने रिसीविंग ले ली है। मुझे यकीन है एफआईआर दर्ज होगी, उनके खिलाफ जो मुकदमा बनता है। हम ये चाहते हैं ऐसा लोकतंत्र में इस प्रकार की अभद्र टिप्पणी जो करता है उसके खिलाफ कठोर कार्रवाई होनी चाहिए।
गौरव था, देश का गौरव था। उनका नेतृत्व में भारत ने पाकिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक किया। राहुल गांधी क्या बोला, भाई प्रूफ दो, प्रमाण दो। अरे भाई, आप कौन सा पिता का बेटा है, कभी हमने प्रूफ मांगा हो क्या? हमने कोई प्रूफ मांगा हो क्या? अरे मेरा सैनिक बल से, मेरा आर्मी से आपका प्रूफ मानने का आपको क्या अधिकार है? मेरा अगर आर्मी बोल दिया कि हमने पाकिस्तान में बम फुटाया तो फुटाया, उसमें दोबारा क्या बोलने का है?
हमारे साथ हमारे संवाददाता शाहिद हमारे साथ जुड़ गए हैं। शाहिद, असम के मुख्यमंत्री के द्वारा दिए गए इस बयान के बाद अब कांग्रेस कार्यकर्ता हालांकि नाराज हैं, लेकिन यहां पर कार्रवाई की बात की जा रही है। तो किच्छा में जो दिया गया है प्रार्थना पत्र, उसके बाद अभी तक क्या कुछ हुआ है, कुछ अपडेट?
जी बताना चाहूंगा कि जो आसाम के मुख्यमंत्री थे, इनके द्वारा जो कांग्रेस पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी थे, उनके पिताजी के बारे में कुछ कहा गया था, उसको लेकर खरीद देने के बाद पुलिस ने रिसीव करके उनको भेज दिया और जांच की जा रही है। जांच के बाद मुकदमा दर्ज किया जाएगा।
ठीक है, तो अभी और भी जगह किच्छा के अलावा और भी जगह देखने को मिल सकता है कि कांग्रेस के जो पदाधिकारी हैं या कार्यकर्ता हैं और भी जगह ऐसी इस तरीके से पुलिस को अवगत कराएंगे, प्रार्थना पत्र दिए जाएंगे।
बिल्कुल, उधम सिंह नगर के जो जिलाध्यक्ष है उनसे हमारी बात हुई, जो खया के जिलाध्यक्ष उनका ये कहना है कि हम लोग जो अपने विधानसभा स्तर के जितने विधानसभा है वहाँ पे हर चौकी थाने में इनके खिलाफ शिकायत पत्र देंगे और जांच कराएंगे, पूरा मुकदमा दर्ज कराएंगे।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। तो उधम सिंह नगर का ये पूरा मामला है। आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले असम के मुख्यमंत्री ने सर्जिकल स्ट्राइक पर राहुल गांधी के उठाए गए सवाल और प्रूफ मांगने की बात का एक बार फिर कॉन्टेक्स्ट को गढ़ते हुए संदर्भ में एक बात कही थी। उन्होंने कहा कि आप किस पिता के बेटे हैं, क्या हमने कभी प्रूफ मांगा है इस बात का? इस बात को लेकर अब राजनीति गर्माती हुई नजर आ रही है। कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने इसको लेकर पुलिस को भी एक प्रार्थना पत्र देने का काम किया।
चमोली के दशोली ब्लॉक के अन्ना गोली गांव के लोग पानी की किल्लत से जूझ रहे हैं। बता दें कि इस गांव में 13 परिवार निवास करते हैं। ये गांव हर घर जल नल योजना से भी काफी दूर है। ग्रामीणों का कहना है कि पानी को लेकर उनके मवेशियों को भारी दिक्कत होती है। कभी कभी तो बारिश का पानी इकट्ठा कर मवेशियों को पानी पिलाते हैं, लेकिन इस क्षेत्र में सरकार की कोई भी योजना ग्रामीणों तक नहीं पहुंचती है।
बहुत सारी समस्याएं हैं। यहाँ पे लगभग पानी 2003-4 में आ चुका था और तब से लेकर अभी तक यहाँ पे जब भी हो पानी टूटता है, कभी पानी नहीं आता। हम कई बार जाते हैं, पानी यहाँ पे लगभग ऊपर पहाड़ी खेंद्री गांव से ऊपर से आता है और ये रांगतोली ग्राम सभा का आनागोली गांव है। अब पानी तो हमेशा हर महीने में 10-15 बार जाते हैं यहाँ पे पानी लगाने, और यहाँ पे कोई भी देख नहीं रहा। कई बार हम लोगों ने कई बार कोशिश की कि हमारे यहाँ पे पानी आए, कई बार प्रधान को बोला, पर यहाँ पे कोई भी ऐसा नहीं है कि यहाँ देखे गांव को, कोई भी काम नहीं हो रहा यहाँ पे, ना कभी पानी आ रहा। पानी के चक्कर में देखो हमने ऐसी व्यवस्था है कि यहाँ पे ड्रम लगा के पानी लगा रहे, पाइप, कभी गाड़ी से पानी ला रहे। तो बहुत सारी समस्या है, जानवर हैं, इंसान हैं, लेबर आते हैं यहाँ पे, कई लोग हैं, पानी के चक्कर में परेशान हैं हम। सर हर घर नल योजना देख ही रहे होंगे आप, कहीं पे हर घर नल योजना नहीं है।
हाँ, हमें यहाँ पर सबसे पहले तो पानी की समस्या है। जो पानी बहुत दूर से आता है, हमारे 8-9 किलोमीटर दूर से, और वो कभी रास्ते में टूटी फूटी योजना नल हैं और लाइन है, और कभी टूट जाते हैं, जंगली जानवरों का डर है, जहाँ अकेला आदमी जा नहीं पाता है। 10-12 आदमी जाएंगे संग में तब पानी लाएंगे, अगर अकेला आदमी नहीं जा पाता है तब हमें बहुत दिक्कत आती है। हम 3-4 किलोमीटर दूर तब पानी, वो भी अपने सिर में कोई छोटा सा बर्तन लेके और अपने पीठ में बर्तन लेके तब दूर से पानी लाते हैं। और यहाँ कोई योजना ही नहीं आती हमारा ग्राम अनागोली में, जो रांगतोली का ये गांव है अनागोली।
ये सर ये ऐसा है, ये हमारा ग्राम अनागोली है, जिसमें जो है कि यहाँ पे भी कोई कर्मचारी यहाँ पे रुकता नहीं है, सीधा ग्राम रांगतोली पे पहुँचता है। यहाँ पे पानी के सबसे पहले यहाँ पे पानी का एक यहाँ पे मीटिंग बैठी थी घर घर नल जल का, जिसमें अभी तक कुछ नहीं हुआ। यहाँ पे हमें पानी का बड़ा प्रॉब्लम है। पानी क्या, यहाँ पे हमारा पंचायती भवन को बोला था हमने, बारात घर को बोला था, यहाँ पे कोई भी चीज़ अभी सरकार की तरफ से हमको नहीं है, ना रास्ते का है।
हमारे गांव में सबसे हमारे गाँव में तो सबसे ज़्यादा पानी की समस्या थी। गर्मी में तो हम ये था तड़फना पानी कि भैंसा गोरे हमारा भूखे प्यासा तनी तड़फना और यख गोबर सर मुख्यालय तहसील यख सब चीज़ सामने ची। हम जिला पंचायत बनी बोल तो कोई भी तय पाऊ वोट कभी कोई नेता हम आना गोली में आने नहीं।
वहीं लक्सर से विधायक संजय गुप्ता के प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक पर आरोप लगाने के बाद बीजेपी बैकफुट पर दिख रही है। पार्टी के नेता विधायक पर टिप्पणी करने से बचते हुए नजर आ रही है। हरिद्वार में बीजेपी के जिलाध्यक्ष जयपाल चौहान ने कहा कि संजय गुप्ता की कोई पीड़ा हो सकती है, लेकिन अपनी बात को पार्टी फोरम में रखना चाहिए था। सही ढंग से बात रखने पर पार्टी जरूर उसका संज्ञान लेती। जिलाध्यक्ष ने कहा कि मामला प्रदेश नेतृत्व के संज्ञान में है। इस संबंध में जो भी कदम उठाना होगा वो प्रदेश स्तर से ही उठाया जाएगा।
पार्टी लोकतांत्रिक पार्टी है, जहां सभी को अपनी बात कहने का हक है, लेकिन अगर उस बात को हम पार्टी फोरम के अंदर कहेंगे तो वो सबसे अच्छा माना जाता है। मेरी तो अपील है कि हम अपनी बात को ज़िले से लेकर प्रदेश और केंद्र तक रखते हैं, लेकिन रखने का अपना सलीका और तरीका है।
वहीं नगर पालिका श्रीनगर में ईओ की तैनाती का विवाद जिलाधिकारी कार्यालय तक पहुंच गया है। मामले में जिलाधिकारी डॉक्टर विजय जोगदंडे का कहना है कि श्रीनगर नगर पालिका में नगर आयुक्त की नियुक्ति की जा चुकी है, उन्हें ही नगर पालिका का सारा कार्य देखना है। दरअसल नगर पालिका अध्यक्ष पूनम तिवारी ने प्रशासन और सरकार पर आरोप लगाया है कि नगर पालिका में ईओ की तैनाती न होने के कारण नगर के सारे काम ठप पड़े हैं। ना तो कर्मियों को वेतन मिल पा रहा है और ना ही शहर की सफाई व्यवस्था सुचारू रूप से संचालित हो पा रही है। ऐसे में पालिका में अव्यवस्थाओं का माहौल चरम पर है। वहीं पूरे मामले पर डीएम पौड़ी ने कहा कि श्रीनगर पालिका में प्रशासन को जिम्मेदारी दिए जाने के मामले में हाईकोर्ट ने रोक लगा दी थी, जिसके बाद शासन की तरफ से नगर आयुक्त की नियुक्ति नगर पालिका श्रीनगर में की जा चुकी है।
आज पत्रकार वार्ता में सबसे पहले जो समस्या है, मैं पत्र आप लोगों के साथ साथ पूरे शहर को रूबरू करवाना चाहती हूँ इन जो नगर पालिका की अव्यवस्थाओं के से, जिससे कि आज नगर पालिका जूझ रही है। नगर पालिका में पूर्व में अधिशासी अधिकारी थे रोहितास शर्मा जी, उनके द्वारा वो लगातार नगर पालिका में अनुपस्थित चल रहे थे और उनके द्वारा हमें उनके द्वारा लिखित रूप में सूचना भी दी गई थी कि स्वास्थ्य कारणों के कारण वो श्रीनगर में अनुपस्थित हैं, आने में असमर्थ हैं। जिस पर शासन के द्वारा दिनांक 7 जनवरी को 2022 को उनको अधिशासी अधिकारी के पद से अवमुक्त कर दिया गया था।
यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक ले, कहीं जाइएगा नहीं। News World India पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
मेरे भारत में लोगों को बरगलाना इतना आम क्यों हो गया है? मेरे भारत में फेक न्यूज फैलाना इतना आम क्यों हो गया है? तो ऐसे में जब सच और झूठ के बीच फर्क करना हो जाए मुश्किल, तब Bharat@9 में हम बात करेंगे उस परत दर परत की जहां से सच बेनकाब होगा। आज के दौर में सच बोलना मुश्किल हो सकता है, लेकिन ईमानदार लफ्ज अपने रास्ते ढूंढ लेते हैं। अगर हमारे सवाल समाज में कुछ अच्छा बदलाव ला सकते हैं तो हम झूठ की दीवारों के पीछे खड़े नहीं रह सकते। तो सोमवार से शुक्रवार तक मुलाकात होगी आपसे News World India के special news broadcast Bharat at 9 पर।
देखिए Bharat@9 Kavendra Chauhan के साथ सिर्फ News World India पर।
वक्त बदला, सरकारें बदली, चेहरे बदले, मुद्दे बदले, नहीं बदला तो उसका अंदाज।
गद्दा सूबे की कमान एक बार फिर से संभालेंगे।
कल को आप मुझे प्रधानमंत्री का मौका, ऐसे ऐसे मौके से थोड़ी मौका प्रस्त थोड़ी हूं मैं।
जिसके सवाल बने Uttarakhand की आवाज।
125 ठेके ज्यादा दे दिए।
जो ठेका खोलना मेरी मजबूरी।
18 सालों में ऐसी जगह पर जहां पे आज तक कभी शराब की दुकानें नहीं खुली, आपने वहां पर शराब के ठेके दे दिए।
जगह नहीं, अंदाज वही।
आप लोग बताते नहीं, सफेद पोश का नाम लेते हैं, वो सफेद पोश कौन है आप बताते नहीं।
हम क्यों बताएं, तुम बताओ, ये इनको करना चाहिए।
आपको इस जांच से डर तो नहीं लग रहा?
हमें काहे को डर भैया?
तो अपना ने लूटा गैरों में कहाँ दम था, मेरी किश्ती डूबी वहां जा पानी कम था। हरीश रावत के साथ भी यही हुआ।
देखिए पूछता है Uttarakhand तिलक चावला के साथ सोमवार से शनिवार शाम 5 बजे।
At GLA University, we make the way. We inspire. We are a family bound by a common bond. We lead, we innovate. The record breakers, the cheer makers, the dreamers. GLA University, whether the goal is to get a job or to create a job.
अगर आप हैं किडनी जैसे गंभीर बीमारी से परेशान तो मत होइए हैरान। नोएडा में स्थित है पश्चिम uttar pradesh का एकमात्र ऐसा डायलिसिस रिसर्च सेंटर जो आपको करता है आधुनिक तकनीकी से भरपूर चिकित्सा सेवा प्रदान। जी हाँ, Reena care dialysis research centre ही तो है जो अस्पताल के अलावा घर पर भी डायलिसिस की बेहतरीन सुविधा बहुत कम खर्च पर उपलब्ध कराता है। ये सब होता है विश्वसनीय चिकित्सा विशेषज्ञ डॉक्टर अनिल प्रसाद भट्ट की निगरानी में।
डॉक्टर अनिल प्रसाद भट्ट विश्व प्रसिद्ध ऐसे डॉक्टर हैं जो बड़े बड़े चिकित्सा संस्थानों में न जाने कितने लोगों को नई जिंदगी दे चुके हैं। तो घबराएं नहीं, किडनी जैसी गंभीर बीमारियों का डट कर सामना करें और Reena care dialysis research centre में अपना किडनी का इलाज कराएं।
तो ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। खबरों में आगे बढ़ते हैं। देहरादून के पटेल नगर थाना क्षेत्र में शुक्रवार देर रात हुई पति पत्नी की हत्या का पुलिस ने खुलासा किया है। बता दें, पटेल नगर थाना क्षेत्र के विद्या विहार फेज 2 पथरी बाग में एक व्यक्ति की तरफ से घर में घुसकर पति पत्नी की हत्या कर दी गई। पुलिस ने आरोपी से पूछताछ के बाद बताया कि पैसों के लेन देन और अवैध संबंध के चलते अभियुक्त ने पति पत्नी की हत्या की। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है।
पटेल नगर में थाना पटेल नगर की घटना है जिसमें कि दो व्यक्तियों का मर्डर कर दिया गया था। इसमें जो प्रथम दृष्टया अभी तक हमको क्लू मिले हैं, क्योंकि आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है, जो प्रथम दृष्टया जो प्रथम पूछताछ हमारे द्वारा की गई है उसमें जो अभी तक नज़र में आ रहा है तो अवैध संबंधों का केस नज़र में आ रहा है, लेकिन इन्वेस्टिगेशन अभी जारी है। इसमें और भी पहलुओं को देखा जाएगा कि क्या और कोई कारण तो नहीं है। जो हत्या में प्रयुक्त हथियार है उसको भी हमारे द्वारा पता कर लिया गया, वो भी बरामद कर लिया गया।
वहीं रायवाला के राजाजी टाइगर रिजर्व की मोतीचूर रेंज से सटे साहब नगर गांव में 17 फरवरी को दो हाथियों के बीच संघर्ष हुआ था, जिसमें एक हाथी की मौत हो गई थी। वहीं आज दूसरे हाथी की भी मौत हो गई। घटना की सूचना मिलते ही वन विभाग में हड़कंप मच गया। मौके पर पहुंची वन विभाग की टीम ने हाथी के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। Uttarakhand समेत देश के तमाम राज्यों में कोरोना संक्रमण की दर बेहद कम होने के बाद सरकार और शासन ने निर्णय लिया है कि रेलवे स्टेशनों, बस स्टैंड के साथ ही जिले की सीमाओं पर स्थित चेक पोस्टों पर दूसरे राज्यों से आने वाले यात्रियों की कोरोना जांच बंद कर दी जाए। आदेश आते ही मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर मनोज उप्रेती ने तत्काल प्रभाव से railway station, ISBT bus depot और आशारोड़ी चेक पोस्ट समेत तमाम चेक पोस्टों पर कोरोना जांच बंद करने के निर्देश दे दिए। मुख्य चिकित्सा अधिकारी की ओर से आदेश जारी होने के साथ ही रेलवे स्टेशन समेत तमाम स्थानों पर जांच को बंद कर दिया गया है। लक्सर की खानपुर पुलिस को बड़ी सफलता हासिल की है। 19 अक्टूबर 2021 को लाल चंदवाला मार्ग पर मोटरसाइकिल सवार 3 लोगों ने फाइनेंस कंपनी के कर्मचारी के साथ तमंचे के बल पर लूट की घटना को अंजाम दिया था, जिसमें कर्मचारी से 8,000 रुपए नकद, एक tab, mini printer machine, bank के कुछ दस्तावेज तमंचे के बल पर लूट लिए गए थे। इसके बाद लक्सर भरनी रोड पर राजकीय डिग्री कॉलेज के पास एक मोटरसाइकिल सवार को गोली मारकर उसकी मोटरसाइकिल लूट ली गई थी।
इन सभी घटनाओं में शामिल लोग अभी तक फरार चल रहे थे। लंबे समय से फरार चल रहे एक आरोपी को खानपुर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी रोहित उर्फ बिल्ला कई संगीन घटनाओं में शामिल था। खानपुर पुलिस ने पुलिस क्षेत्राधिकारी BS Chauhan के कुशल नेतृत्व में ये सफलता प्राप्त की है।
अभियुक्तों ने 2021 वर्ष में अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में लगातार दुस्साहसिक घटनाओं को अंजाम दिया, जिसमें ये लूट के साथ साथ फायरिंग की घटना भी हुई है इनके साथ। तो इनको तो उधर जो मोडस ऑपरेंडी इनका था वो यही था कि सुनसान रास्तों पर ये लोगों को देख के उनको पैसा इनको छीनते थे और फायरिंग करते थे। तो इनको एक तमंचे और नकदी के साथ गिरफ्तार कर लिया।
वहीं गदरपुर में कुछ दिनों पहले किसान नेता पर हुए जानलेवा हमले के आरोपियों की गिरफ्तारी न होने से नाराज किसानों ने प्रभारी निरीक्षक का घेराव किया है। इस दौरान तराई किसान संगठन के प्रदेश उपाध्यक्ष सुदेश कुमार के नेतृत्व में किसान थाने पहुंचे और प्रभारी निरीक्षक विजेंद्र शाह से मुलाकात कर जल्द अभियुक्त की गिरफ्तारी की मांग की है।
ऐसा है जी, कुछ दिन पहले कुछ आरोपियों ने हमारे प्रदेश अध्यक्ष शैलेंद्र सिंह जी पर हमला किया था, जानलेवा हमला। तो उस संबंध में मेडिकल वगैरह सब दे दिए गए थे, एफआईआर भी दे दी गई थी थाने में, और आज 2-3 दिन से ज़्यादा हो गए हैं, उसमें कोई कार्रवाई नज़र नहीं आती हुई दिखी हमें। तो इसलिए हम आज सब आए हैं, थाना अध्यक्ष जी से बात की है उनसे, और उन्होंने हमें आश्वासन दिया कि इस पर कार्रवाई होगी। लेकिन हमें इसमें कहीं ना कहीं राजनीति की बू लग रही है, क्योंकि प्रशासन को इसमें कार्रवाई करनी चाहिए। आरोपी खुले घूम रहे हैं, अभी तक उनकी कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है, कोई किसी तरीके की कार्रवाई नहीं हुई है। इसलिए हम आज मिलने आए थे उनसे और उनसे कहने आए थे भी इसमें जल्दी कोई ना कोई कार्रवाई की जाए। उन्होंने हमें किया है कि भी इसमें सीओ साहब देखेंगी और SC/ST का मुकदमा जो है वो भी सीओ साहब देख रही हैं।
बता रहे थे जहां पर प्रभारी निरीक्षक का घेराव किया गया है किसानों के द्वारा। आपको बता दें कि तराई किसान संगठन के प्रदेश उपाध्यक्ष सुदेश कुमार के नेतृत्व में किसान आज थाने पहुंचे, जिसकी तस्वीर आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। प्रभारी निरीक्षक से सीधे तौर पर अभियुक्त की गिरफ्तारी की मांग की गई है। प्रभारी निरीक्षक विजेंद्र शाह से मुलाकात कर जल्द अभियुक्त की गिरफ्तारी की मांग करते हुए किसान आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। आपको बता दें कि गदरपुर में कुछ दिनों पहले किसान नेता पर हुए जानलेवा हमले के आरोपियों की गिरफ्तारी न होने से ये सभी किसान नाराज थे, जिसके बाद इन्होंने सीधे थाने पहुंचकर प्रभारी निरीक्षक से जल्द से जल्द गिरफ्तारी की मांग की है। जानलेवा हमले से के बाद अभी तक अभियुक्तों की गिरफ्तारी न होने से नाराज किसानों ने आज थाने का घेराव किया। सीधे वो थाने पहुंचे, जहां प्रभारी निरीक्षक से उन्होंने अभियुक्तों की जल्द गिरफ्तारी की मांग की है।
लोग क्या कर रहे हैं? कुछ दिनों पहले एक किसान नेता पर जानलेवा हमला होता है, जिसके बाद अभी तक अभियुक्तों की गिरफ्तारी नहीं होती, जिससे नाराज किसान आज गदरपुर थाने पहुंचते हैं और सीधे प्रभारी निरीक्षक से जल्द से जल्द गिरफ्तारी की मांग करते हैं। तो आज ये घटना जहां गदरपुर के तमाम किसान संगठन के तौर पर थाने पहुंचे, जहां उन्होंने प्रभारी निरीक्षक से जल्द से जल्द घटना में शामिल अभियुक्तों को गिरफ्तार करने की मांग की है। आपको बता दें कि इससे पहले किसान नेता पर जानलेवा हमला किया गया था। उस जानलेवा हमले में शामिल अभियुक्त अभी तक गिरफ्तार नहीं किए गए हैं, जिससे किसान खासा नाराज हैं और आज गदरपुर थाने पहुंचकर उन्होंने प्रभारी निरीक्षक से जल्द से जल्द गिरफ्तारी की मांग की है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। शुक्रिया।